Hello everyone, welcome to class number 18 of the chapter PROGRAMMING USING C++. So आज के क्लास में हम डिस्कस करने जा रहे हैं और एक तरह के टॉपिक के बारे में। सो, आज के क्लास का हमारा डिस्कशन का टॉपिक है nested if else statement in C++. So last कुछ क्लासेस में हमने सिंपल if statement के बारे में पढ़ा, if else statement के बारे में पढ़ा। आज की क्लास में हम पढ़ेंगे Nested if else statement के बारे में कि Nested if else statement क्या है, इस तरह के if else statement को हम हमारे C plus plus program में कैसे यूज करते हैं। सो फर्स्ट हम जानते हैं Nested if else statement हम किस तरह के if else statement को बोलते हैं। So when an if else statement is present inside the body of another if else statement, suppose यहाँ पे एक if else statement है, कोई भी एक if else statement है और उसी पर्टिकुलर if else statement के अंदर अगर हम और एक तरह के if else statement को यूज करते हैं तो उस तरह के if else statement को हम क्या बोलेंगे, Nested if else statement. तो पता चला Nested if else statement हम किस तरह के if else statement को बोलते हैं। एक पर्टिकुलर if else statement के अंदर अगर हम और एक if else statement को यूज करते हैं तो उस तरह के if else statement को हम क्या बोलेंगे, उस तरह के if else statement को हम बोलेंगे nested if else statement. For example यहाँ पे देख सकते हो, मैंने यहाँ पे लिया एक if statement, उसके अंदर मैंने यूज किया और एक if else statement और यहाँ पे मैंने यूज किया एल्स ब्लॉक को। ओके, तो चाहे एक पर्टिकुलर if else statement हमने जो लिया है उस if else statement के if body के अंदर या फिर एल्स बॉडी के अंदर अगर हम और एक if else statement को यूज करते हैं तो वहां पे उस तरह के if else statement को हम क्या बोलेंगे, Nested if else statement. जैसे कि यहाँ पे आप सिंटेक्स देख सकते हो, मैंने यहाँ पे एक if else statement लिया है, if else. So if body के अंदर अगर मैं और एक if else statement use करता हूं या फिर एल्स बॉडी के अंदर मैं अगर और एक if else statement use करता हूं तो वहां पे उस तरह के if else statement को हम क्या बोलेंगे, nested if else statement. Okay, so यहाँ पे मैंने जो Nested if else statement लिया है तो यहाँ पे अगर ये if condition and if condition दोनों अगर ट्रू होते हैं तो इस पर्टिकुलर नेस्टेड if के अंदर जो ब्लॉक ऑफ स्टेटमेंट है वो एग्जीक्यूट होगा। अगर ये बाहर वाला कंडीशन ट्रू है बट अंदर वाला कंडीशन अगर फॉल्स है तो नेस्टेड एल्स बॉडी के अंदर जो ब्लॉक ऑफ स्टेटमेंट है वो एग्जीक्यूट होगा। और शुरुआत से ही अगर कंडीशन फॉल्स हो जाता है तो एल्स बॉडी के अंदर जो ब्लॉक ऑफ स्टेटमेंट है उसको एग्जीक्यूट करेगा हमारा प्रोग्राम। सो देखते हैं फ्लो डायग्राम के थ्रू उसको। सो फर्स्ट मैंने कंडीशन प्रोवाइड किया if statement use करके, वो कंडीशन अगर ट्रू है so second nested if condition के पास आएगा। Nested if condition भी अगर ट्रू है सो नेस्टेड if body के अंदर जो ब्लॉक ऑफ स्टेटमेंट है उसको एग्जीक्यूट करेगा हमारा प्रोग्राम। और अगर नेस्टेड if वाला कंडीशन फॉल्स है so else nested else body के अंदर जो ब्लॉक ऑफ स्टेटमेंट है उसको एग्जीक्यूट करेगा हमारा प्रोग्राम। या फिर अगर शुरुआत से ही if statement का कंडीशन अगर फॉल्स है सो डायरेक्टली एल्स बॉडी के अंदर जो ब्लॉक ऑफ स्टेटमेंट है उसको एग्जीक्यूट करेगा हमारा प्रोग्राम। ओके, पता चला।
जैसे कि यहाँ पे फिर से देखते हैं कि अगर ये स्टार्टिंग में जो इफ़ कंडीशन दिया गया है उस पर्टिकुलर if else statement के कंडीशन अगर ट्रू होते हैं तो वहाँ पे क्या होगा, ये फ़र्स्ट कंडीशन जो आप देख सकते हो, ये फ़र्स्ट कंडीशन अगर ट्रू होता है तो ये इफ़ बॉडी के अंदर आएगा। और इफ़ बॉडी के अंदर आने के बाद अगर इफ़ बॉडी के अंदर फिर से हमने जो if else statement use करके कंडीशन प्रोवाइड किया है वो अगर ट्रू है, ओके, दोनों ही इफ़ कंडीशंस, दोनों ही if else statement के कंडीशंस अगर ट्रू हैं, सो ये अंदर वाला जो ब्लॉक ऑफ़ स्टेटमेंट है इसको एग्जीक्यूट करेगा हमारा प्रोग्राम। या फिर अगर ये जो कंडीशन है ये अगर गलत होता है, सो एल्स बॉडी के अंदर यहाँ पे जो ब्लॉक ऑफ़ स्टेटमेंट है ये एग्जीक्यूट करेगा हमारा प्रोग्राम। या फिर अगर शुरुआत से हमने जो यहाँ पे if statement के अंदर कंडीशन प्रोवाइड किया है ये अगर गलत हो जाता है तो अंदर तो आ नहीं पाएगा, सीधा बाहर से आ जाएगा इधर एल्स ब्लॉक के पास, और एल्स ब्लॉक के अंदर जो स्टेटमेंट्स हैं उनको एग्जीक्यूट करेगा हमारा प्रोग्राम। पता चला कि Nested if else statement क्या है, Nested if else statement कैसे काम करता है। अभी आते हैं प्रोग्राम में, एक सिंपल एग्जांपल लेते हैं। यहाँ पे कोई भी C++ प्रोग्राम कहाँ से शुरू करते हैं, hash include iostream header file से। टर्बो C++ में अगर कर रहे हैं तो कोनियो हेडर फ़ाइल को भी ऐड करते हैं। उसके बाद मेन फ़ंक्शन, मेन फ़ंक्शन को ओपन किया, डिक्लेयर किया मैंने एक वेरिएबल n, उसके बाद CLR SCR function use किया, सी आउट स्टेटमेंट यूज़ करके मैंने यूज़र को एक मैसेज दिखाया कि enter the value of n, n का वैल्यू इनपुट करो। उसके बाद हमें यहाँ पे, हमने यहाँ पे जो सिंपल प्रोग्राम लिया है किस टॉपिक को लेके लिया है, ये चेक करने के लिए कि यूज़र के द्वारा इनपुट किया गया नंबर सिक्स के द्वारा डिविजिबल है या नहीं। कौन सा स्टेटमेंट यूज़ करके, Nested if else statement को यूज़ करके। मतलब एक पर्टिकुलर if else statement के अंदर और एक if else statement use करके हमें ऐसा एक प्रोग्राम लिखना है जो प्रोग्राम यूज़र के द्वारा इनपुट किया गया नंबर को चेक करे कि वो नंबर सिक्स के द्वारा डिविजिबल है या नहीं। तो एक पर्टिकुलर नंबर सिक्स के द्वारा डिविजिबल है या नहीं कैसे चेक करें, अगर वो पर्टिकुलर नंबर दो एंड तीन दोनों से अगर डिवाइडेड हो रहे हैं तो वो सिक्स के द्वारा डिविजिबल होगा, दोनों में से कोई एक भी नंबर के द्वारा अगर डिविजिबल नहीं हो रहा तो वो सिक्स के द्वारा डिविजिबल नहीं होगा। ओके, सो यहाँ पे देखते हैं, मैंने यहाँ पे कंडीशन प्रोवाइड किया if n mod two equals to equals to zero, अगर n को हम टू से डिवाइड करते हैं, ओके, अगर उसका रिमाइंडर जीरो आता है, फिर उसके अंदर मैंने और एक if statement use करके कंडीशन प्रोवाइड किया कि if n mod three equals to equals to zero, और थ्री से भी अगर उसी को डिवाइड करते हैं और अगर उसका रिमाइंडर जीरो आता है, मतलब वो पर्टिकुलर नंबर टू से भी डिवाइड हो रहा है, थ्री से भी डिवाइड हो रहा है, तो एक पर्टिकुलर नंबर अगर टू एंड थ्री दोनों से डिवाइड हो रहे हैं तो वहाँ पे हम क्या प्रिंट करेंगे, that particular number is divisible by six. Okay, so if statement, if else statement के अंदर जो इफ़ बॉडी है, इफ़ बॉडी के अंदर हमने जो if else statement use किया है, अगर वो अंदर वाला if statement का कंडीशन ट्रू है तो इफ़ बॉडी के अंदर, Nested if body के अंदर जो ब्लॉक ऑफ स्टेटमेंट है वो तो एग्जीक्यूट होगा, बट Nested if के बॉडी जो ब्लॉक ऑफ स्टेटमेंट में जो कंडीशन है वो कंडीशन अगर गलत होता है तो एल्स बॉडी के पास आ जाएगा और एल्स बॉडी के अंदर जो ब्लॉक ऑफ स्टेटमेंट है उसको एग्जीक्यूट करेगा। मतलब एक पर्टिकुलर नंबर दो या फिर तीन दोनों में से कोई एक के द्वारा भी अगर डिविजिबल नहीं हो रहा तो वो नंबर सिक्स के द्वारा डिविजिबल नहीं होगा। तो यहाँ पे देख सकते हो मैंने if else block, if else statement के इफ बॉडी के अंदर यूज किया है if else statement. तो यहाँ पे पहले मैंने दिया if statement, फिर दिया एल्स स्टेटमेंट, फिर मैंने इफ बॉडी को क्लोज किया। इफ बॉडी को क्लोज करने के बाद जो ऊपर वाला if else statement था उसका एल्स बॉडी के पास आया अभी। तो एल्स बॉडी के पास हम कब आएंगे, जब ये बाहर वाला if statement का कंडीशन फॉल्स होगा तब हम आएंगे एल्स बॉडी के पास और एल्स बॉडी के अंदर जो ब्लॉक ऑफ स्टेटमेंट है उसको एग्जीक्यूट करेंगे। तो अगर एक नंबर टू से ही डिवाइड नहीं हो रहा तो वो सिक्स के द्वारा भी डिविजिबल नहीं हो पाएगा, तो वहां पे वो क्या प्रिंट करेगा, not divisible by six. Program खत्म। लास्ट में यूज करेंगे get ch function, main function को क्लोज करेंगे। तो क्या आउटपुट आएगा, फर्स्ट दिखाएगा enter the value of n, n का वैल्यू हम एंटर करेंगे। अगर वो पर्टिकुलर नंबर टू एंड थ्री दोनों के द्वारा डिविजिबल होता है प्रिंट करेगा डिविजिबल बाय सिक्स। अगर दोनों के द्वारा, दोनों में से कोई एक भी नंबर के द्वारा अगर डिविजिबल नहीं हो रहा तो प्रिंट करेगा क्या, not divisible by six. Okay, so आज के क्लास में हमने यहाँ पे डिस्कस किया किस तरह के टॉपिक के बारे में, Nested if else statement के बारे में, कि Nested if else statement क्या है, उसका सिंटेक्स क्या है, उसको फ्लो डायग्राम के थ्रू समझा और उसका एक सिंपल एग्जांपल भी आज की क्लास में हमने डिस्कस किया। तो I think आज के क्लास में हमने जिस टॉपिक के बारे में डिस्कस किया वो आप लोगों को समझ आ चुका है। नेक्स्ट क्लास में हम डिस्कस करेंगे ऐसे और कुछ टॉपिक्स के बारे में। आज के लिए इतना ही, thank you.